कई लोगों का सवाल है कि अगर आस्थमेटिक अटैक या ब्रोंकाइटिस की जो दमा टाइप का प्रॉब्लम होता है, चाहे रात में हो या दिन में, इसका समाधान क्या है Acupressure में? तो आज इसी पे वीडियो बना रहा हूँ, आप आखिर तक देखिएगा तो आपको सारा जवाब मिलेगा और देखोगे आपको आस्थमेटिक अटैक से भी मुक्ति मिलेगी। अगर हार्ट के ऊपर प्रेशर दबाव बन रहा है उससे में भी फ़ायदा होगा। साथ में ब्रोंकाइटिस का जितना भी लक्षण है, सिम्टम्स है, उसमें भी दोस्तों आपको असर मिलेगा, अच्छा असर मिलेगा। पहला होता है प्रॉब्लम अगर शुरुआती हालत में है, अटैक का समय नहीं है, फिर भी आप रोज़ाना इसको करें। अगर अटैक हुआ है और दमा चल रहा है, आस्थमेटिक फीलिंग्स हो रही है और रात का समय कोई दवाई वगैरह आपके पास नहीं है, तो तत्काल आप क्या करो, तो पहला है कि दोस्तों लंग्स का पॉइंट को आप अच्छे से एक्टिवेट कराओ। यहाँ रहता है लंग्स का पॉइंट, मिड फिंगर और यहाँ रिंग फिंगर के बीचों बीच इसको स्टिमुलेट करना है। पाँच साल से ज़्यादा और अस्सी पिचासी साल तक किसी भी एज में लोग हों उन पे ये अप्लाई आप आराम से कर सकते हो। बीस पच्चीस बार इसको यहाँ स्टिमुलेट करें, फिर इधर लेफ्ट हैंड में भी, फिर लेफ्ट हैंड का लिटिल फिंगर के नीचे हार्ट का पॉइंट भी थोड़ा स्टिमुलेट करें। इसके बाद सीधा आइए आप थ्रोट का पॉइंट नंबर सिक्स, छः नंबर जो पॉइंट है, मेरे किताब जिसके पास है उसको थोड़ा इजी रहेगा देखना। पॉइंट नंबर सिक्स इधर और यहाँ, इसे भी कम से कम बीस पच्चीस बार इस तरीके से दोस्तों स्टिमुलेट करना है। फिर उसका अपोजिट साइड में इस तरीके से पकड़ के करना है, इधर भी और इधर भी, ये भी बीस पच्चीस बार, इधर भी बीस पच्चीस बार। देन आफ्टर क्या करना है, हर एक का एंड में पंद्रह पंद्रह बार दबाव डालनी है, इधर भी, यहाँ पंद्रह, यहाँ पंद्रह, यहाँ पंद्रह, यहाँ पंद्रह और यहाँ पंद्रह। इसके बाद आपको थोड़ा फोकस होना है नॉस्ट्रल पॉइंट नंबर थर्टी फोर, एक दो तीन, दस दस के आपको देना है। एक दो तीन मतलब हो गया तीस बार। इधर ऐसा ही एक दो तीन, तो ये दस, ये दस, ये दस, ऐसा ही इधर भी, यहाँ दस, यहाँ दस, यहाँ दस, दस दस दस, इस तरीके से आप पूरा कंप्लीट कर पाओगे हाथ का सारा पॉइंट। तो ये देख लो एक बार ये किताब को, दोनों हाथ में दोनों किताब दिखाता हूँ। हजारों टिप्स, सौ सौ बीमारियों का इलाज, डायरेक्टली भी मंगा सकते हो या online अमेजन से भी मंगा सकते हो। घर में रेफरल बुक एक रखो, वीडियो तो देख रहे हो, वीडियो देख के भी करो, और जहां जरूरत होता है ट्रीटमेंट बुक यानी referral book my health in my hand का भी इस्तेमाल करो। ऐसा करने के बाद आप पेशेंट का इस साइड से थोड़ा ऐसा रॉबिंग करिए, ये रब ऐसे करना है। छोटा बच्चा अगर है या बच्ची है, उनका ऐसे सरसों का तेल वगैरह गर्म करके भी यहाँ पे रब कर सकते हो, इसमें डाल के हल्का सा सरसों तेल लहसुन वगैरह डाल के गर्म करके चेस्ट में भी लगा सकते हो और पीठ में भी दोस्तों लगा सकते हो, पीठ और चेस्ट, उससे फायदा होगा। और मेथी तेल भी दोस्तों बना सकते हो। मेथी तेल कैसे बनाओगे, ऐसे ऐसे रब करना है अच्छे से, ये देखो रबिंग अच्छे से देखो इस तरीके से। मेथी तेल कैसे बनाओगे ना, आप तिल का तेल 100 एम एल ले लीजिए, उसमें 4 चम्मच मेथी डाल के, मेथी दाना अच्छे से उसको उबालिए और फिर छान के कांच का बोतल में रखिए और जब भी इस्तेमाल करें थोड़ा गुनगुने हालत में ही इस्तेमाल करिएगा। पैर का तलुए में भी दोस्तों अच्छे से मसाज कर सकते हो, चाहे सरसों तेल में आपका लहसुन डाल के गर्म करके हो, या फिर जैसे आपको मैंने बताया मेथी तेल के माध्यम से आप अच्छे से पैर के तलुए को मसाज करोगे तो अस्थमा जो है वो कम होगा, अस्थमेटिक अटैक आपका कम होगी। और उसी को चेस्ट वगैरह में भी आप लगा सकते हो, लेप उसका भी दे सकते हो, मतलब एक तरह से उसको भी अच्छे से लगा सकते हो चेस्ट में। दोस्तों इस तरीके से आप अस्थमेटिक अटैक से बच सकते हो। गुनगुना पानी वहाँ पे आप थोड़ा सिप सिप करके आप पी सकते हो। इसके अलावा जो लहसुन होता है, गार्लिक, इसका रस निकाल के 2-4 ड्रॉप 5 ड्रॉप रस में थोड़ा सा हनी मिला के भी अगर चटा दोगे पेशेंट को तो भी तत्काल लाभ होगा, इमीडिएट असर पड़ेगा। तो आशा करता हूँ ऐसा जानकारी को पाने के लिए आप Freedom From Hospital को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन बजाओ और अगर कोई हमेशा ज़्यादा प्रॉब्लम आपको रहता है, किसी भी तरीके का समस्या, टाइप 1 डायबिटीज़ जैसे बच्चों का है, पेशाब में अगर प्रोटीन जाता है, वो प्रॉब्लम के लिए भी आप मुझे कंटेक्ट कर सकते हो, आके Acupressure सीख सकते हो, सालों साल अपने लिए अपने बच्चों के लिए इस्तेमाल कर सकते हो या अपने मरीज के लिए इस्तेमाल कर सकते हो। Thank you दोस्तों, आज का वीडियो यहीं पे समाप्त करते हैं। अस्थमा और ब्रोंकाइटिस जिसको भी है इसको अप्लाई करो, डेफिनेटली आपको फायदा होगा। Thank you, जय हिंद, जय भारत।